नमस्कार मित्रों, TET परीक्षा अध्ययन नामक सीरीज में संस्कृत भाषा के पुनः तीस प्रश्नों को लेकर आया हूँ। यह वीडियो नंबर पाँच है। यदि आप किसी भी TET परीक्षा, चाहे वो सी TET हो, यूपी TET, Bihar TET, एमपी वर्ग तीन या अन्य राज्य से संबंधित सभी TET परीक्षाओं के लिए यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को देखें और देखने के साथ साथ वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से हमारे वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों, आइए देखते हैं संस्कृत भाषा के सामान्य तीस प्रश्नों को। टॉपिक जनरल संस्कृत, तो इसमें से तीस प्रश्नों को देखते हैं। वेद शब्द से धातु कहा, वेद शब्द में कौन सी धातु है? वेद, बौद्ध, बोध, बाद। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है पहला, वेद शब्द में धातु है विद। विद धातु पूर्वक घ प्रत्यय करके वेद शब्द बनता है। अगला प्रश्न है, अभ्यस्तम इत्यस्य संधि विच्छेदम कुरुत। अभ्यस्तम इसका संधि विच्छेद करना है तो अभि प्लस अस्तम, अभ्यस्तम यहाँ पर दोस्तों यण संधि है, अभ्य प्लस अस्तम, अभि प्लस अस्तम, अभि प्लस अस्तम या अभि प्लस स्तम। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है तीसरा, अभि प्लस अस्तम, अभ्यस्तम, यह राइट आंसर है। और इसमें यण संधि है, कोई यणचि सूत्र के द्वारा यण संधि होती है। अगला प्रश्न है, भाग्यनगरम इत्यस्य वर्णान पृथक पृथक लिखत। इस भाग्यनगर को हमें पृथक पृथक लिखना है, अलग अलग वर्णों में लिखना है, जिसके स्वर व्यंजन अलग अलग करने हैं। तो भा, भा में बड़े आ की मात्रा लगी, दीर्घ आ है, तो दोस्तों भा के बाद दीर्घ आ यहाँ पर है, इसके बाद गा और इसके बाद या, या में आ, नागरम, यह दोस्तों राइट आंसर है तीसरा। और कहीं भी भा में बड़े आ की मात्रा नहीं है, भाग्यनगरम, यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न, लाकृति इत्यस्य संधि कहा, लाकृति में कौन सी संधि है? तो लिरी प्लस आकृति, लाकृति, सवर्ण दीर्घ, बांतादेश, यण या गुण। तो दोस्तों यहाँ पर जो संधि है वह है यण संधि। ई, उ, री और री, इन चार वर्णों के स्थान पर या, वा, रा और ला क्रम से होते हैं। तो री के स्थान पर ला आदेश यहाँ पर हुआ है और यहाँ पर यण संधि है एको यणचि सूत्र के द्वारा। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ अट्ठावन इति संख्याम शब्द लिखत। इस संख्या को शब्दों में लिखना है। तो पहले इसमें उन्नीस सौ में अधिक कितने हैं? अट्ठावन। अट्ठावन को बोलते हैं हम अष्टपंचाशत। तो अष्टपंचाशत उत्तर एकोनविंशति, एकोनविंशति मतलब उन्नीस। इसके बाद लिखा है अष्टपंच सदुत्तरैकोनविंशतिम शतम, अष्टापंचाशद उत्तरै एकोनविंशति शतम या फिर अष्टपंचाशद उत्तरै एकोनविंशति शतम। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वह है अष्टपंचाशत उत्तरै एकोनविंशति शतम। चौथा यह राइट आंसर है, अष्टपंचाशद उत्तरै एकोनविंशति शतम, यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, कृतघ्नः इत्यस्य विरुद्धार्थक पदम किम? कृतघ्न इसका विरुद्धार्थक पद क्या है? कृतज्ञः, सॉरी दोस्तों, कृतज्ञः, कृतज्ञः, कृतज्ञ या फिर कृतघ्नः, कृतघ्नः। तो इसका जो कृतघ्नः का विरुद्धार्थक विपरीत पद है, विलोम शब्द है, वह है कृतज्ञः। कृतघ्न मतलब होता है जो उपकार को नहीं मानता है और कृतज्ञ मतलब होता है उपकार को मानने वाला। तो कृतज्ञ यह विपरीत शब्द है कृतघ्न का। अगला प्रश्न है, उत्तरस्याम दिशि कः अस्ति? तो उत्तरस्याम उत्तर दिशा में क्या है? तो पुंडरीकः, नगाधिराजः, गर्गः, काश्यपः। तो नगाधिराजः यह राइट आंसर है। यह दोस्तों जो लाइन है यह कुमार संभव एक यह महाकाव्य है कालिदास जी का, और उन्होंने उसका जो मंगलाचरण लिखा है उसमें लिखा है अस्ति उत्तरस्याम दिशि देवतात्मा हिमालयो नाम नगाधिराजः। तो उत्तरस्याम दिशि नगाधिराजः, नगाधिराज यह राइट आंसर है, हिमालय पर्वत। अगला प्रश्न है, मठापत्यम शब्दस्य अर्थः कः? मठः प्लस मठ प्लस अपत्यम, मठ का अपत्य, मठापत्य, इस शब्द का अर्थ क्या है? तो मठ के सेवकत्व, मठ के सेवक, या फिर मठ स्वामित्वम, पठ पाचकत्वम, या फिर मठ वास्तव्यम। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है मठ, मठापत्यम मतलब मठ का जो संतति है, जो वहाँ का प्रमुख है, तो स्वामी इसके माने जाएंगे। तो मठ स्वामित्व यह राइट आंसर है, मठ स्वामित्वम, मठ स्वामित्वम यह राइट आंसर, करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, अजः शब्दस्य पर्याय पदम किम? अजः शब्द का पर्याय पद क्या है? शिवः, पितामह, विष्णु, गजाननः। तो अज शब्द का जो पर्याय है, पर्यायवाची शब्द है, वह है पितामह। पितामह, अज मतलब होता है पितामह, अजः मतलब पितामह, तो यह पितामह पर्याय शब्द है। अगला प्रश्न है, मूर्धन्य वर्णाः के, मूर्धन्य वर्ण कौन से हैं? अकुह विसर्गाः, उपुपदमानीयाः, ऋतुरसाः या फिर ऋतुरसाः। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऋतुरसाणाम मूर्धा। यह मूर्धा से उच्चारित होने वाले वर्ण हैं री, टवर्ग, रा और शा। तो ऋतुरसाणाम मूर्धा यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, पंचविंशति इति शब्दम शोधयत। पंचविंशति इस शब्द का शोधन करना है। पंचविंशति, पंचाविंशति, पंचाविंशति, पंचविंशति। तो इसका जो राइट आंसर है वह चौथा है, इसमें विसर्ग लगना है सर, तो पंचविंशति यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, समयः शब्द योगे का विभक्ति प्रयुज्यते। समया शब्द के योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग होता है? तो अभितः परिता समया निक्सा हा प्रतियोगे इस सूत्र के द्वारा जो विभक्ति होती है वह द्वितीय विभक्ति होती है। इन शब्द के योग में होती है द्वितीय विभक्ति। तो अभिता परिता समय निक्सा हा प्रतियोगे इन सभी शब्दों के योग में द्वितीय विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, कति कालाः सन्ति? काल कितने होते हैं? षट चतस्रः त्रयः पंच। तो काल दोस्तों तीन होते हैं, वर्तमान काल, भविष्य काल और भूतकाल। अगला प्रश्न है, कल्प वृक्ष कः? कल्प वृक्ष कौन है? नारिकेलः, नारी, नाइकेरः, नयकरः, नयकेरः। तो कल्प वृक्ष कः? कल्प वृक्ष कौन है? नालिकेल, नाइकेरः, नयकरः या नयकेरः? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है नालिकेल। नालिकेल, नालिकेल यह कल्प वृक्ष के समान कहा गया, कल्प वृक्ष कहा गया है। अगला प्रश्न है, दिगंते इत्यस्य विग्रह वाक्यम किम? दिगंते इसका विग्रह वाक्य क्या है? दिशा अंते, दिशा अंते, दिक अंते, दिश अंते। तो दिगंते मतलब दिशाओं के अंत में, तो दिशाओं के अंत में यह दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा, दिशा अंते, दिशा अंते दिगंते। तत् प्लस मात्रम अस्य संधिम कुरुत। तत् प्लस मात्रम इसकी संधि करना है। तत्र मात्रम, तन्मात्रम, तत्मात्रम या तथा मात्रम। तो यहाँ पर जो ता है, व्यंजन संधि यहाँ पर है, ता जो है इस ता के स्थान पर ना हो जाएगा, तन्मात्रम बनेगा। सूत्र इसका है यरोनुनासिकेनुनासिकोवा, अनुनासिके परे यर, यर वर्ण को अनुनासिक हो जाता है। तो यहाँ पर जो ता था, ता का पांचवा वर्ण होता है ना, ता था दा धा ना, तो ता के स्थान पर हो जाएगा ना, क्योंकि बाद में अनुनासिक वर्ण पर में है, तो यहाँ पर तन्मात्रम बनेगा, यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, बंदते इत्यस्य भविष्यत् काल रूपम किम? भविष्यत काल रूपम किम? बंदते का भविष्यत काल का रूप क्या बनेगा? बंदिष्यते, बंदताम, अबंदत या बंदे। तो भविष्य काल में दोस्तों स्या जुड़ जाता है, बंदते बंदिष्यते, तो बंदिष्यते यह राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, अत्र ल्यप प्रत्ययात्मकः कः? यहाँ पर ल्यप प्रत्ययात्मक कौन है? तो ल्यप प्रत्यय जिसमें लगा हुआ है ऐसा शब्द है निधाय, यथा, गत्वा या सम्यक। तो ल्यप प्रत्यय में से दोस्तों बचता है सिर्फ या, ला की संज्ञा हो जाती हट जाता है और पा हट जाता है, बचता है सिर्फ या, तो या इसमें जुड़ा हुआ है निधाय में, तो यहाँ निधाय में ल्यप प्रत्यय है। अगला प्रश्न है, निर्जरसः इति पदस्य मूल रूपम किम? निर्जरसः इति पद का, इस पद का मूल रूप क्या है? निर्जरा, निर्जर, निर्जरः या फिर निर्जर? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है निर्जर। निर्जर यह मूल रूप है। अगला प्रश्न है, पा धातु त्वा प्रत्यय रूपम किम? पा धातु का त्वा प्रत्यय करने के बाद कौन सा रूप बनता है? पायित्वा, पात्वा, पिपीय या फिर पीत्वा? तो पा धातु से त्वा प्रत्यय करने पर दोस्तों रूप बनता है पीत्वा। पा के स्थान पर पी ई हो जाता है, ईद्यति इस सूत्र के द्वारा। तो तो यहाँ पर पीत्वा यह रूप बनेगा पा धातु से त्वा प्रत्यय करने पर। अगला प्रश्न है, वशिष्ठ वासिष्ठः कस्याः पुत्राः? वासिष्ठः कस्याः पुत्रा? वासिष्ठः यह किसके पुत्र थे? वामांगस्य, बालुकेयस्य, वामदेवस्य या वशिष्ठस्य? तो वशिष्ठस्य पुत्रः वासिष्ठः, यह राइट आंसर है। वशिष्ठ के पुत्र वासिष्ठ कहलाएंगे। अगला प्रश्न है, श्री रामः कम जघान। श्री रामः कम जघान, श्री राम ने किसको जघान मतलब मारा? तो कंसम, भस्मासुरम, बालिम या फिर मल्लिकासुरम। तो इसका जो राइट आंसर है वह है दोस्तों बाली। बाली को श्री राम ने मारा था, तो बालिम यह राइट आंसर है तीसरा। अगला प्रश्न है, श्री कृष्ण कस्याः पति? श्री कृष्ण किसके पति हैं? कस्याः पति? सुदेष्णायाः, द्रौपद्यायाः, जानक्याः या फिर सत्यभामायाः? तो श्री कृष्ण पति हैं सत्यभामायाः। सत्यभामायाः राइट आंसर है, सत्यभामा के पति थे श्री कृष्ण। अगला प्रश्न है, सात छप्पन इति घंटाम अक्षरै लिखत। सात छप्पन को हमें अक्षरों में लिखना है, तो सात बजकर छप्पन मिनट, तो इसको हम क्या बोलेंगे? षष्ट पंचाशद उत्तरम सप्तवादनम, षट पंचाशद उत्तर सप्तवाद सप्तवदनम, षट पंचाशद उत्तर सप्तवादनम, षट पंचा पंचशद उत्तर सप्तवादनम। तो पहले तो दोस्तों हम देखेंगे छप्पन को। छप्पन को बोलते हैं हम षट पंचाशत, षट पंचाशत, फिर उत्तर मतलब अधिक, इसके बाद सप्तवादनम। तो यहाँ पर जो तीसरा आंसर है वह राइट हो जाएगा, षट पंचाशद उत्तर सप्तवादनम, यह राइट आंसर है तीसरा। अगला प्रश्न है, शुद्धम वाक्यम चिनुत। शुद्ध वाक्य को चुनना है। मातृदेवो भवा, मातृदेवो भव, मातृदेवो भवः, मातृवेदा भव। इसका जो राइट आंसर है वह है मातृदेवो भव, मातृदेवो भव, यह दूसरा राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, अस धातु लोट उत्तम पुरुष बहुवचनम रूपम किम? अस धातु का लोट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप क्या है? तो असानी, अस्तु, असाम या एधि। तो इसका जो राइट आंसर है वह है असाम। इसके रूप चलते हैं दोस्तों, अस्तु, स्ताम, संतु, अस्तु स्ताम संतु, एधि स्तम स्त, असानी असाव असाम, इस प्रकार रूप चलते हैं। अस्तु स्ताम संतु, एधि स्तम स्त, असानी असाव असाम, तो असाम यह बनता है लोट उत्तम पुरुष बहुवचन में। अगला प्रश्न है, स्यात इत्यस्य पर्याय पदम किम? स्यात इसका पर्याय पद क्या है? आसीत, आसीह, अस्तु या संतु? तो इसका जो राइट आंसर है वह है अस्तु। आसीत स्यात का पर्यायवाची शब्द है अस्तु। सुदर्शन चक्रम कस्यायुधा? सुदर्शन चक्र यह किसका आयुध था, किसका शस्त्र था? तो यह था श्री कृष्णस्य, शल्य महाराजस्य, धर्मराजस्य या भीमसेनस्य। तो इसका राइट आंसर है श्री कृष्णस्य। श्री कृष्ण के पास सुदर्शन चक्र था। स्वर इति कीदृशम पदम? स्वर यह किस प्रकार का पद है? स्त्रीलिंगम, नपुंसकम, पुल्लिंगम या फिर अव्ययम? तो स्वर यह जो पद है यह अव्यय पद है। अव्यय पद अव्यय के अंतर्गत आता है। अव्यय कहलाता है जिसके कोई भी रूप नहीं चलते हैं। तो स्वर शब्द के कोई भी रूप नहीं चलते हैं। यह स्वह जो बनता है इसके कोई रूप नहीं चलते हैं। अगला प्रश्न, अंतिम प्रश्न, सेकुः इति कस्मिन् पुरुषे अस्ति? सेकु यह रूप कौन से पुरुष में है? पुरुषोत्तमे, प्रथमे, मध्यमे या फिर उत्तमे? तो यह जो सेकु बनता है दोस्तों वह बनता है सॉरी प्रथम पुरुष बहुवचन में, प्रथम पुरुष बहु, तो इसका राइट आंसर है प्रथम पुरुष बहुवचन। इस प्रकार दोस्तों ये हमने संस्कृत भाषा के सामान्य तीस प्रश्नों को बताया। यह वीडियो नंबर पाँच थी। दोस्तों आप किसी भी TET परीक्षा का अध्ययन कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और अन्य वीडियो भी हम अपलोड करते रहेंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।